Education system की हालत कितनी ख़राब है ये तो किसी से छिपी नहीं है, खासकर इंडिया की बात करें तो। फिर भी यूथ जो है ना वो भाग भाग के जाएगा इंस्टीट्यूट में, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटी में कि हम लेंगे नॉलेज, हम करेंगे एजुकेशन गेन। और एक तरह का भाई ड्रीम पालते हैं कि एजुकेशन गेन कर लेंगे, जब यहाँ से निकलेंगे तो हमारे चारों पास नौकरियों की लाइन लगी पड़ी होगी, हम जिस भी नौकरी पे उंगली डाल देंगे वह नौकरी हमारी हो जाएगी। पर भाई एक बार को ड्रीम पूरा हो सकता है, सपना पूरा हो सकता है, पर ये चीज़ जो हम प्रैक्टिकली कर रहे हैं ना ये बिल्कुल पूरी नहीं हो सकती कि एजुकेशन सिस्टम इतना गलत है इंडिया का। मैंने खुद वहीं से पढ़ाई की है, मैं इंडिया के एजुकेशन सिस्टम से ही, पर अभी मैं पिछले डेढ़ साल से खुद अपनी खुद की नॉलेज गेन करने में लगा पड़ा हूँ, ठीक है। क्योंकि मुझे पता है कि अगर आपको successful होना है, आगे निकलना है ना, कहीं कुछ करना है, तो वो अपने आप से चीज़ें हाथ में लेनी पड़ेंगी, अपने आप से सब चीज़ें करनी पड़ेंगी, तो आपको भी वो चीज़ करनी है। तो मैं आपको एक कहानी सुनाता हूँ कि मैं गया मेस में खाना खाने रात के टाइम पे। Then वहाँ एक लड़का मिला मुझे, मेस में काम कर रहा था, तो वो भी मेरे पास बैठ के खाना खा रहा था। तो नॉर्मल बात चलने लगी मेरी, और मैंने पूछ लिया कि भाई कहाँ तक पढ़े हो, तो उसने बताया कि मैंने पिछले साल ही, उसने बताया कि मैंने पिछले साल ही बीए कंप्लीट की है। एंड then BA उसने एग्रीकल्चर में की थी। वो भाई चंबल से है और उसके चार भाई और दो बहन है, और उसने आगे कोई पढ़ाई नहीं कर पाया क्योंकि आप समझ सकते हो चार भाई दो बहन, फाइनेंशियल सिचुएशन इतनी सही नहीं है, तक फैमिली जो है इतनी कैपेबल नहीं है कि आगे पढ़ा दे। तो उसने जो तीन साल बीए के लिए कहीं पे बिगाड़ी वो उसकी कहीं काम नहीं आई, क्योंकि उसको यहाँ पे आके मेस में खाना इधर से उधर रखना, खाना सर्व करना, खाना हटने के बाद सफाई करना, ये काम करना पड़ रहा है। लेकिन फिर भी उसने हार नहीं मानी, छब्बीस साल का है अभी वो, और उसने बताया अपना फ्यूचर प्लान कि मैं अभी यहाँ से जो जॉब कर रहा हूँ यहाँ और एक डेढ़ साल जॉब करूँगा, यहाँ से फिर मुझे एक सर्टिफिकेट मिल जाएगा कि हाँ मैंने एक मतलब किसी चीज़ में मैंने स्किल हासिल कर लिया। और फिर कह रहा था कि ये कुछ छः महीने का कोर्स होता है होटल मैनेजमेंट का, उससे करूँगा तो यहाँ से कहीं पे जाऊँगा तो यहाँ से अच्छी मुझे सैलरी पैकेज मिलेगा, अच्छी जॉब मिलेगी, तो मेरी सिचुएशन सही हो जाएगी। ये वो सोच के वो यहाँ पे जॉब कर रहा है। अब बात ये रही कि आप मानो कि उसने ट्वेल्थ के बाद वो बीए ना करता, जो कि घर वालों ने उसे बहुत अच्छे से प्यार से बैठक कराई कि हाँ भाई तू बीए कर, क्योंकि उन्हें भी लगता था कि बारहवीं के बाद कुछ थोड़ा ऊपर तक पढ़ लेगा तो अच्छी जॉब मिल जाएगी, जो कि उसके माँ बाप नहीं, हर एक इंडिया में हर एक माँ बाप सोचते हैं कि आ, हमारा बच्चा बारहवीं के तुरंत बाद अगर कुछ और थोड़ा कर लेगा तो अच्छी जॉब मिल जाएगी, कहीं खड़ा हो सकता है चार लोगों में कि हाँ मैंने ये किया है और मैं ये काम करता हूँ। पर अगर मानो कि अगर वो बीए ना करता और बारहवीं के बाद किसी एक स्किल में लग जाता, कोई भी एक स्किल नॉलेज गेन करने में लग जाता, चंबल है उसके अकॉर्डिंग, वहाँ की टोपोग्राफी के अकॉर्डिंग कोई भी एक स्किल देख लेता, तो तीन साल बाद क्या आपको, क्या आप कह सकते हो, कमेंट करके बताना कि वो वहीं में इसमें काम कर रहा होता सोलह हज़ार के सोलह हज़ार की सैलरी में। हाँ।
Indian education system भाई बहुत खोखला है अंदर से। बेसिकली हाँ हम जैसे ही लोग हैं जो वहाँ पे जाकर टीचर बन जाते हैं। और जी, और टीचर जो होते हैं भाई, बहुत कम टीचर है जो सोचते हैं कि टीचिंग एज अ प्रोफेशन है। बाकी सब तो टीचिंग एक जॉब समझते हैं अपने कि जॉब पे जा रहे हैं, हम जॉब करके आ जाएंगे, पैसे मिलते हैं और बस उसी में खुश रहते हैं। पानी पी लो एक मिनट, बोलते बोलते गला अंदर से सूख गया मेरा। <clears throat> मैं एमएससी कर रहा हूँ एनवायरमेंटल साइंस में, मेरा फाइनल ईयर है। फाइनल ईयर में ही फाइनल सेमेस्टर है, मैं डिजर्टेशन कर रहा हूँ कहीं बाहर से। देन मुझे बाहर से डिजर्टेशन एक अच्छी जगह से कर रहा हूँ, फिर भी मुझे भरोसा नहीं कि आगे कहीं जॉब मिलेगी, क्योंकि कोई स्किल है नहीं और खाली एमएससी के बेसिस पे कोई जॉब नहीं देगा। तो कर रहे चीज़ें, कुछ स्किल हैं, कोई सॉफ्टवेयर चलाना सीख रहे हैं जिसके बेसिस पे हो सकता है जॉब मिल जाए अच्छे से, उस पर कोई डिप्लोमा वगैरह कोई हो जाएगा तो देख लेंगे, नहीं तो आप लोगों को तो कहानी सुनाने के लिए बैठा ही हूँ मैं। दिक्कत कहाँ आती है कि अनएम्प्लॉयमेंट, जो आप सोचते हो ना कि अनएम्प्लॉयमेंट जनरेट हो रहा है, काफ़ी है कि पॉपुलेशन है तो अनएम्प्लॉयमेंट जनरेट होगा, और इसको सरकार आएगी तो वो भगाएगी, इस अनएम्प्लॉयमेंट को ख़त्म कर देगी, फैक्ट्री अलग जाएंगी, इंडस्ट्रीज़ खड़ी हो जाएंगी और डेवलपमेंट तेज़ी से होगा तो ज़्यादा नौकरी होंगी। नहीं भाई, ऐसा कुछ नहीं है। अनएम्प्लॉयमेंट ख़त्म हो जाएगा जब एक मिनिमम एक अच्छे लेवल की एजुकेशन दी जाएगी, और ऐसी एजुकेशन दी जाएगी जिसको रियल लाइफ में आप इम्प्लीमेंट इम्प्लीमेंट कर सको, प्रैक्टिकली आपकी नॉलेज कहीं यूजेबल हो। अभी आप मुझे ये बताओ, उस भाई ने बीए की, उसकी बीए कहाँ काम में आई जबकि वो खाना इधर से उधर कर रहा है। हाँ, आगे पढ़ता तो कुछ होता, लेकिन ये भी तो देखना चाहिए कि वो फाइनेंशियल कंडीशन कैसे उसकी। वो आप कहोगे कि वो तो उसे खुद देखना चाहिए था, लेकिन नहीं भाई, एजुकेशन सिस्टम है ही ऐसा। दो चार लोग अगर अच्छा कर जाते हैं तो उनको ऊपर भाई इतना ढिंढोरा पीटते ना कॉलेज वाले या कोचिंग सेंटर वाले कि दुगने तिगने एडमिशन ले आते हैं अगले साल। क्योंकि सिर्फ ये एक कमाई का धंधा है, जितने ज़्यादा लोग अंदर होंगे उनके एजुकेशन सिस्टम में उतनी उनकी कमाई होगी। बाकी बाहर में जाए कोई देश का भला नहीं सोचता, सब सोचते हैं कि कैसे अपनी जेब में पैसा आ जाए, बस सब आपको लूटना चाहते हैं। तो अनएम्प्लॉयमेंट, आपके पास ऐसी स्किल है ही नहीं कि आपको कोई हायर करे तो आप उसको उस स्किल के ज़रिए प्रॉफिट दे सको, तो इसलिए आपको कोई हायर नहीं करता।
आपको कंप्यूटर चलाना नहीं आता। यहाँ पे जो एजुकेशन वाले लोग हैं सोचते हैं किताब, जो बच्चे हैं सोचते हैं कि किताब इधर से उधर पढ़ते रहेंगे, अच्छे से नंबर ले आएंगे तो काम हो जाएगा। लेकिन ये आपको भी पता है कि बच्चे 95% बच्चे ऐसे होंगे कि जो एक रात पहले ही पढ़ते पेपर से, और रात भर रट्टा मारेंगे रट्टा मारेंगे रट्टा मारेंगे और सुबह को उठेंगे और उस चीज़ को पेपर में छाप के आ जाएंगे। और आने के बाद अगर उनसे एक क्वेश्चन पूछ लिया उन्हीं के पेपर में से, तो उनसे वो क्वेश्चन नहीं बताया जाएगा, क्योंकि सब रट्टा मार के लिखा है उन्होंने। तो वो ना तो किताब पढ़ना, किताब इधर से उधर पलटना काम आया, ना उन्होंने उस टाइम में कहीं कंप्यूटर से कुछ, क्योंकि अभी ऑनलाइन का सब ज़माना है तो कोई सॉफ्टवेयर सीखा, ना उनको एक्सेल आता ना उनको वर्ड आता, तो वहाँ जाके क्या करेंगे, चपरासी की जॉब किसी फैक्ट्री में क्या करेंगे, चपरासी की जॉब, वहाँ कुल दो जॉब होती है, वो पहले पहले वो किसी अनपढ़ आदमी ने किसी ने ले ली है, किसी और की जॉब क्यों खाओ, जो उस जॉब के लायक हो उसको दी जाए ना, जिस आदमी ने पढ़ाई नहीं की तो उसको दी, दी जानी चाहिए। आपने की नहीं कोई पढ़ाई ऐसी, उन लोग चाहिए। अभी सबसे बड़ी अब दिक्कत कहाँ आती है, लोग अपनी ग्रेजुएशन की डिग्री, ये जो डिग्री मिल जाती है लोगों को, ये सोचते हैं कि ये इनमें बहुत पावर होती है, इनमें कोई पावर नहीं होती। जब भी आप जॉब लेने जाओगे ना, बस पहली बार जब आप जॉब लेने जाओगे जब भी आपकी डिग्री देखी जाती है, क्योंकि जो ये बड़ी बड़ी फैक्ट्री होती है इनमें बहुत लोग आते हैं काम करने के लिए, पॉपुलेशन कम नहीं है, तो फर्जीवाड़े का भी चांस रहता है। तो वो आपकी सब डिग्री देखते हैं कि फर्जी तो नहीं है, और हाँ आप एक जेन्युइन बंदे हो, ऑथराइज बंदे हो, आपने कहीं से अच्छे से कोई डिग्री एक्वायर कर रखी है। और थोड़ा बहुत देखेंगे तो सी जी पी ए देखेंगे, लेकिन मोस्टली मैटर क्या करता है कि आपके पास स्किल क्या है, आपको क्या चीज़ अच्छे से चलानी आती है। आपको ये नहीं कि आप वहाँ पे डेटा साइंस डेटा एंट्री की जॉब पे जा रहे हो तो आपको वहीं रखेंगे। अगर आपको कुछ और लॉजिस्टिक्स में कोई अच्छी चीज़ आती है ना मैनेज करना, तो वो आपको वहाँ रख लेंगे आपके अकॉर्डिंग, आपकी इंटरव्यू के अकॉर्डिंग। इंटरव्यू में ये चीज़ देखते हैं, आपकी स्किल्स देखेंगे, आपकी नॉलेज देखेंगे। नॉलेज इन द सेंस कि प्रेजेंट में आप अपना दिमाग कैसे कैसे चला पाते हो, सिचुएशन को कैसे हैंडल कर पाते हो। आपकी स्पीकिंग स्किल देखेंगे कि आप बोल कैसे बोल पा रहे हो। अभी मानिए आपकी नौ सी जी पी है और आपकी के पास बैठा एक और बंदा इंटरव्यू देने आया ना, और उसकी पाँच सी जी पी है, लेकिन वो आपके मुकाबले ज़्यादा अच्छे से बोल पा रहा है, ज़्यादा सिचुएशन को अच्छे से कैप्ट कर पा रहा है, फिर उसका सही से सॉल्यूशन निकाल पा रहा है, तो आपके नौ सी जी पी किसी काम के नहीं है। उसको जॉब मिलेगी, आपको जॉब नहीं मिलेगी। और जब वो जॉब करेगा तो एक डेढ़ साल हो सकता है उसने भी कहीं से कुछ और चीज़ सीख के, बस ट्रिक सीख के अपना इंटरव्यू निकाला हो और ले दे के अपना एक डेढ़ साल खिंचेड़ेगा, फिर उस फ्लो में सिस्टम में बन के उसको चीज़ें आ जाएंगी, फिर बाद में वहाँ से सर्टिफिकेट मिलेगा, कहीं और जगह लगेगा, कहीं और जगह जाके वहाँ पर उसको और अच्छी जॉब मिलेगी। ऐसे ऐसे करके वो एक उसको स्किल्स मिल जाएंगे उस बंदे को, पाँच सी जी पी वाले को। आप क्या नौ सी जी पी जाके बांटो खाना, जैसे मेरा भाई वो बांट रहा है।
सॉल्यूशन सॉल्यूशन कि स्टूडेंट अगर आप देख रहे हो ना, कोई स्टूडेंट है ना, तो भाई वो आप हमेशा मेरी बात से एग्री करोगे कि जब भी भी आप क्लास में जाते हो तो आप सोचते हो अरे यार कहाँ टाइम ख़राब कर रखा है हमारा, कुछ समझ में नहीं आ रहा, फिर आके चलो कोई नहीं यूट्यूब से पढ़ लेंगे घर आके, वो भी आप नहीं पढ़ते या थोड़ा बहुत पढ़ते हो, या फिर पेपर जब आने को होंगे तो पंद्रह दिन पहले कॉपी लेकर बैठे होंगे, कुछ कुछ होंगे कि हफ्ते भर पहले या फिर एक रात पहले ही रट्टा मारेंगे। जब आपको पता है कि हफ्ते भर पहले पढ़ना है या फिर एक रात पहले ही रट्टा मार के वहाँ पे घिस के आना है, तो फिर आप जो पूरे छः महीने हैं वो आप इधर से उधर क्यों बिगाड़ते हो? जबकि आपने लोगों के मुँह से सुना होगा कि अगर हमें ये चीज़ ना कराई जाए ना, थ्योरेटिकल वर्क ना कराया जाए या फिर स्कूल से रिलेटेड हमें पढ़ाई ना कराई जाए, तो हम अपनी तरफ से पढ़ेंगे अपना दिमाग लगा के, तो हम बहुत अच्छा पढ़ जाएंगे। तो भाई आप पढ़ ही कहाँ रहे हो? हफ्ते का आखिरी पेपर पे जो आखिरी का हफ्ता होता है उसमें पढ़ते हो, आखिरी रात को पढ़ते हो, तो पूरा छः के छः महीने, पूरे छः के छः महीने आपके पास फ्री होते हैं। और बस उसमें आप लड़की बाजी कर लो, फ्रेंड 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 खेल लो, दोस्त अपने यार या सुनाई निभा लो कि खाना खाने चले गए, बाहर घूमने चले गए, ये कर लो, या फिर तीन चार साल बाद मैस में खाने की टेबल आपका इंतजार कर रही है, सर टेक सम चपातीस। ठीक है भाई, यूँ ही है भाई असली सच्चाई। और अगर अभी आप अभी फर्स्ट सेमेस्टर में आ, फर्स्ट सेमेस्टर में फर्स्ट ईयर या फिर तीसरे चौथे में हो, तो फाइनल में नहीं हो, फाइनल ईयर में नहीं हो पढ़ाई के, तो आपको ये चीज़ें थोड़ी कम समझ में आएंगी। लेकिन फाइनल ईयर में हो तो आपको समझ में आएगा कि जो पीछे आपने कुछ भी मस्ती मौज मस्ती टाइम ख़राब किया वो किसी काम का नहीं है। जब क्योंकि यहाँ से निकलोगे तो घर पे नहीं बैठ सकते, कहीं ना कहीं जॉब चाहिए, और जॉब लेने के लिए आपने इनफ टाइम जो था कि आप कुछ सीख पाओ तो वो आपने गंवा दिया। तो वो चीज़ खटकती है कि हाय फाइनल ईयर में जाके ये अकल क्यों आई मुझे। पहले सेमेस्टर में या पहले ईयर में जब मैं आया था बारहवीं के बाद यहाँ पढ़ने, तो मुझे जब ये अकल आ जाती है, मैं जब इसे थोड़ा थोड़ा करके थोड़ा थोड़ा करके क्यू जी आई सीख लेता, या फिर maple C plus plus Java कुछ भी एक चीज़ ऐसी सीख लेता जिसमें मैं अपनी महारत हासिल कर लेता, और या फिर मैं कुछ ऐसी ऐसी स्किल सीख लेता, चाहे आप बाल काटने ही सीख लो, अगर आप अच्छे से बाल भी काट सकते हो ना तो भी आपको जॉब मिलेगी। लेकिन आप पहले पढ़ाई करोगे, पढ़ाई में डिग्री लोगे, उस डिग्री का कहीं कोई फ़ायदा नहीं कागज़ का, फिर आप कहीं नाई की दुकान पर जाके नॉलेज एक्वायर, स्किल एक्वायर करोगे, जब जाके आपको नाई की जॉब मिलेगी। मतलब स्किल एक्वायर करना ही बेस्ट थिंग है, करनी ही पड़ेगी। Indian Education System में ये चीज़ नहीं कराते हैं लोग। मैं आपको बताता हूँ कि जब मैंने आ, मैंने अपनी ग्रेजुएशन बीएससी की है, ग्रेजुएशन में BSc, BSc honours physics, physics से मैंने अपनी बीएससी की है, जिसमें क्या था कि फर्स्ट सेमेस्टर में हमें सिखाई गई थी सी प्लस प्लस। मैंने आ, अच्छी से की, मैंने अच्छे नंबर लेकर आया सी प्लस प्लस में, मेरे ए प्लस आया था। और मैंने अच्छे से की क्योंकि नई लैंग्वेज थी, अब चीज़ हम लिख रहे थे, कोडिंग कर रहे थे, फिर उसका आउटपुट आया था, तो अच्छे से समझ में आई।
जैसे ही सेकंड सेमेस्टर में पहुँचे, एक मेपल करके कुछ था, सिखा दी, क्योंकि कोई डिफरेंशियल इक्वेशन करके मैथमेटिकल फिजिक्स का कोई कोर्स था तो उसके अंदर आती थी डिफरेंशियल इक्वेशन। उसी के बेसिस पर हमें एक मेपल कोई सॉफ्टवेयर था उसको सिखाया गया जिसके अंदर हम डिफरेंशियल इक्वेशन सॉल्व कर सकते हैं। तो हम कहे चलो ये भी सीख लेते हैं, पर सी सी प्लस प्लस छोड़ दी पीछे, और जो मेपल सिखाना है कोई नया टीचर था। आखिरी के बीच के जो तीसरा और चौथा सेमेस्टर था उसमें कोविड पड़ गया, तो लेकिन उसमें कोई भी ऐसी वर्चुअल लैब्स नहीं हुई हमारी जिनमें हमको सॉफ्टवेयर सिखाया जाए। पाँचवें और छठे सेमेस्टर में आप यकीन नहीं मानोगे हमें क्या सिखाया गया, साई लैब, किसी नए टीचर के द्वारा। साई लैब भी हमारे क्वांटम मैकेनिक्स से रिलेटेड है, तो वहाँ पे कुछ हमें प्रॉब्लम सॉल्व करनी पड़ती थी। तो तब पूरे तीन साल में मैंने तीन तरह के अलग अलग सॉफ्टवेयर सीखे, तीनों अलग अलग टीचर से, जो कि कोई भी पूरा नहीं किया। तो काहे की नॉलेज, काहे की स्किल नहीं आई मेरे काम किसी भी। मुझे सी प्लस प्लस ही सिखाते तो मैं अच्छे से बन जाता और मैं कहीं पे उसकी सी प्लस प्लस दिखा के कि हाँ मैंने, मेरे पास है डिग्री और सी प्लस प्लस की मेरे को नॉलेज है, वो मुझसे पूछते, मैं उनको बताता, सही जवाब देता, नौकरी मिलती अच्छे से, बात खत्म है। अनएम्प्लॉयमेंट की माँ की चूत रहता ही नहीं अनएम्प्लॉयमेंट। तो रोना छोड़ो कि उसने ये कर दिया, उसने ये कर दिया, कि ये मंत्री आएगा तो हमारी अनएम्प्लॉयमेंट कम करेगा, या फिर इसने वादा किया था नहीं किया। चीज़ अपने हाथ में लो और देखो कैसे चीज़ें सुधरती हैं, अपना दिमाग चलाएंगे। और Education सिस्टम ज़रूरी नहीं है कि आपको जो टीचर क्लास में पढ़ा रहा हो वही करो, नहीं, कोई ज़रूरत नहीं करने की। आखिर में तैंतीस परसेंट नंबर चाहिए होते हैं पास होने के लिए, वो आखिर में आखिरी रात में पढ़ के आराम से ले आओगे, कोई दिक्कत नहीं होगी। आखिरी रात अगर अगर आप पढ़ते हो और वैसे ही पढ़ते ही हो तो आराम से ले आओगे, और आपका दिमाग इतना तेज चलेगा कि हाँ तैंतीस नंबर तो आप बिना पढ़े भी ले आओगे, नॉर्मल आपको चीज़ों के बारे में जानकारी हो जाएगी। तो उसमें क्या करोगे कि छः महीने में, बचे छः महीने में आप अच्छे से कोई भी नॉलेज एक्वायर करो, यूट्यूब के कोर्सेज देखो, देन आप कोई स्किल सीखो कोई। जब आप यहाँ से पास आउट होकर निकलो कहीं से भी अपनी एजुकेशन से पास आउट हो, तो आपके पास कुछ स्किल होनी चाहिए जिसमें आप महारत, जिसमें आपको महारत हासिल हो, और आप कहीं जाकर कहो कि हाँ मुझे जॉब चाहिए और मुझे ये चीज़ आती है, वो बाकी आपको ले लेंगे। क्योंकि सबको ग्रो करना, हर एक कंपनी, हर एक इंडस्ट्री, हर एक जो ऑफिस होते हैं प्राइवेट वाले, सबको ग्रो करना, सबको बनना बिलियनियर, है ना, बिलियनियर कंपनी कंपनी बननी है तो उसके लिए चाहिए लोग, ज़्यादा काम करना पड़ेगा, ज़्यादा काम करने के लिए चाहिए ज़्यादा लोग, लोग अच्छे होंगे काम करने वाले तो वो आपको रखेंगे और आपको अच्छी तनख्वाह भी देंगे। तो Education सिस्टम के भरोसे मत बैठिए कि मैं this is a cat, this is a boy, this is a cow, cow has four legs, cow has two ears, cow has two eyes.
English is also important, तो इंग्लिश भी एक स्किल हो सकती है आपके लिए, इंग्लिश सीखिए आप। बेसिकली सबसे ज़रूरी है आपको अपना दिमाग चलाना है। तो दोस्तों बस मुझे लगता है आपको मेरी बात समझ में आई होगी, और समझ में आई तो ऐसी वीडियोस मैं लेकर आऊँगा आपको, रियल लाइफ से रिलेटेड प्रॉब्लम्स के बारे में चर्चा करेंगे, और हो सकता है आपको इस वीडियो से कुछ प्रोस्पेक्टिव मिला होगा आगे देखने के लिए। स्टूडेंट तो आपको पक्का कुछ ना कुछ प्रोस्पेक्टिव जरूर मिला होगा इस वीडियो से। तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, बस इतनी सी गुजारिश है मेरी। थैंक यू, जय हिंद।